Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे कल का मार्केट के बारे में और बहुत सारी इंपॉर्टेंट न्यूज आ रही है, जैसे कि जोमेटो के अंदर बिकवाली होने वाली है और उनके प्रमोटर के द्वारा। तो यहाँ पे हम लोग सभी चीज़ें डिस्कस करने वाले क्या हो सकता है और बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चंस पूछे हैं, तो भाई क्वेश्चन पूछते रहेगा। हालांकि एक सर ने थोड़ा सा नेगेटिव बोला कि सर आप मेरी क्वेरी कवर नहीं करते, तो ऐसा नहीं है भाई, ट्राई करते हैं सभी लोगों की queries one by one cover करने की कोशिश करते हैं, समाव एक आध की मिस हो जाती है, ठीक है, तो माफ कर दीजिए, लेकिन ट्राई कीजिएगा कंटिन्यूसली, वापस कमेंट कर दीजिएगा, हम लोग पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है, आपकी क्वेरी लेने के लिए। क्लियर? चलिए फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं। अब देखो शॉर्ट एंड सिंपल में आज एक और वीडियो रख दिया होगा, वो एक बार जाके देखिएगा। एक स्टॉक है जो मुझे लग रहा है एक ब्रेकआउट के मोड पे है और एफआई खरीदारी कर रहे हैं, और वो वीडियो आ चुका होगा एंड पार्ट वन भी आ चुका होगा, ठीक है। अब फटाफट इंपॉर्टेंट बात करते हैं। देखो डाउ जोन्स फॉल कर रहा है, हल्का सा फॉल है, हम लोग इसको ज़्यादा बड़ा नहीं कंसिडर कर सकते क्योंकि हमारा निफ्टी ने जो रिकवरी की है उससे ज़्यादा ये गैप डाउन था हमारा निफ्टी और फिर रिकवरी की, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डाउ जोन्स में अभी फॉल आपको छोटा सा दिखाई दे रहा है। अब देखो उसका रीजन है, अगर आप बात करनी चाहिए पहले एफआई की, तो एफआई की सेलिंग है हजार करोड़ की, पूरे महीने हमारे एफआई ने सेलिंग की है। और मैं आपको एक चीज बार बार बताता हूं कि एफआई अगर सेलिंग करते हैं तो आपको स्टार्टिंग के महीने के पांच दिन आपको देखना चाहिए, यानी कि मंथ के first five days, working five days आपको देखने चाहिए। अगर एफआई की सेलिंग होती है, ठीक है, तो फिर आप ये समझो पूरे महीने सेलिंग होने वाली है, ये बात पक्की हो जाती है, एक आध दिन छोड़ के। ओके, एंड अगर बात करने जाए यूएस मार्केट, तो आज पोवेल सर की स्पीच है, कमेंट्स देने वाला है। देखो प्रॉब्लम पता है कहां पे है यूएस मार्केट में, कि उनकी जो बॉन्ड यील्ड है, ठीक है, बॉन्ड यानी कि देखो बॉन्ड मार्केट जो हमारा मार्केट होता है इक्विटी मार्केट, दोनों अलग है। बॉन्ड ऊपर जाता है तो इक्विटी मार्केट नीचे, इक्विटी नीचे जाता है तो बॉन्ड मार्केट ऊपर, क्योंकि पैसे जो बड़े प्लेस के होते हैं, एचएनआई के होते हैं या एफआई के होते हैं, वो रोटेट होते हैं। उनको लगता है कि भाई अगर मार्केट हमारा इक्विटी टॉप पे चल रहा है तो क्या कहते हैं वो लोग, बॉन्ड पे पैसा लगाते हैं, बॉन्ड पे ज्यादा रिटर्न मिलता है। फिर वहां पे जैसे ही लगता है कि बॉन्ड मार्केट टॉप पे चला गया, वहां से पैसे निकाल के इक्विटी में डालते हैं, और इक्विटी जब नीचे होते तब वहां पे इक्विटी में पैसा डालते हैं, ठीक है। तो ये पैसे रोटेट होते रहते हैं, और ये जो बॉन्ड मार्केट की यील्ड ऊपर जा रही है ये थोड़ा नेगेटिव है, इसकी वजह से US market Indian market top पे सस्टेन नहीं कर पा रहा, ठीक है। तो यहाँ पे पोवेल सर की स्पीच है, देखते हैं यहाँ पे क्या होता है, और ये कमेंट्री बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है, ठीक है। ओके, चलिए अगला पॉइंट आ जाता है जोमाटो। अब देखो सॉफ्ट बैंक 1.1% का स्टेक बेचने वाली है जोमाटो के अंदर, करीब करीब 1024 करोड़ की ये डील होने वाली है वाया बल्क डील, ठीक है। तो आप देखो एक बात समझो कि जनरली प्रीवियस भी जोमेटो पेटीएम के अंदर बिकवाली हुई थी, सॉफ्ट बैंक के और दूसरे ने भी काफ़ी लोगों ने की थी, उसके बाद स्टॉक उल्टा रिकवरी किया था, ठीक है। तो मुझे लग रहा है कि जोमेटो उल्टा रिकवर करेगा, ठीक है। और यहाँ पे हमारे जो लेवल्स थे 120 तक के, I am sure आप लोगों को याद होगा, वो आते हुए आपको दिखाई दे सकते हैं। स्टॉक ने 115 तो टच कर लिया, बहुत जल्द 120 भी आते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो इसको रडार पे रखेगा, मैक्सिमम में 120 अभी के लिए दिखाई दे रहा है, इससे ज्यादा अभी नहीं दिखाई दे रहा। ओके, अगला आ जाता है। अब देखो टाटा मोटर्स, टाटा मोटर्स ने क्या किया, ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा फोकस करना। टाटा मोटर्स ने एक फर्म को एक्वायर किया है जो वहां पे लॉजिस्टिक बिजनेस चल रहा है। जैसे कि आप यहां पे देखो, ट्वेंटी सेवन परसेंट का स्टेक बाय किया है फ्राइट टाइगर में, ठीक है। ये क्या है, लॉजिस्टिक कंपनी है, ठीक है। अब टाटा मोटर्स और लॉजिस्टिक कंपनी में क्या समांतर होती है, मतलब क्या कनेक्शन होता है, ठीक है। हमेशा लॉजिस्टिक कंपनी ट्रांसपोर्ट के लिए काम आती है, माल इधर से उधर ले जाना, ठीक है, जो इन्वेंटरी होती है। और टाटा मोटर्स के पास क्या इन्वेंटरी है ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, ठीक है। तो इसके लिए शायद में भी इनका बेनिफिट होता हुआ दिखाई दे सकता है, ट्रांजिशन कॉस्ट या बोल सकते हैं लॉजिस्टिक कॉस्ट थोड़ा कम करने के लिए मे भी यहाँ पे एक्विजिशन होता हुआ दिखाई दिया है 150 करोड़ का। तो देखते हैं क्या होता है, लेकिन न्यूज़ पॉजिटिव है फॉर मी और स्टॉक्स में दम है और स्टॉक यहाँ से ऊपर जाने के लिए थोड़ा बहुत रेडी होता हुआ दिखाई दिया है। अगर बात करनी चाहिए तो यहाँ पे आपका जो अगर पूछे कि सर शॉर्ट टर्म का सपोर्ट या स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए, तो 640 यहाँ पे एक सपोर्ट है। अगर ये ब्रेक हुआ 640 या तो अभी आप बोलो कि 600, ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। यहां से ये जस्ट ब्रेक हुआ है, ब्रेकआउट हुआ है टाटा मोटर्स, तो ये आपका स्टॉक का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन जैसा है। अगर वो ब्रेक तो फिर नीचे गया मार्केट या टाटा मोटर्स। बाकी इसमें तेजी कंटिन्यू रहने की उम्मीद है, आ, मतलब निफ्टी कहीं पे भी जाए टाटा मोटर्स में रहने की उम्मीद है। तनला प्लेटफॉर्म्स, अब देखो ये इंपॉर्टेंट है, तनला प्लेटफॉर्म्स के अंदर ग्रोथ काफी अच्छी आई है। आप देखोगे स्टॉक की पी सिर्फ 26 है, सस्ता स्टॉक है as compare to other IT stocks जो बड़े वाले हैं, ठीक है, मिड कैप्स मिड कैप वाले हैं। इसका प्रॉफिट देखोगे ईयर टू ईयर बेसिस पर 29% जंप है, एबिटा में 41% का जंप है जो काफी सॉलिड है। क्वार्टर टू क्वार्टर में भी जंप आपको आता हुआ दिखाई दिया है, सेल्स काफी स्ट्रांग है। तो तनला प्लेटफॉर्म्स में मोमेंटम काफी स्ट्रांग रहने की उम्मीद है। हालांकि देखो यहाँ पे स्टॉक सी एक टाइम पे 500 तक गया था, मैंने आपको पहले ही बोला था कि भाई ये 500 वाली चिड़िया नहीं है, बोला था कि नहीं बोला था, 500 वाली चिड़िया नहीं है ये तनला प्लेटफॉर्म्स, क्योंकि इसका ग्रोथ बहुत सॉलिड है। तो 500 से सीधा 1200 चला गया, अब 1200 से एक प्रॉफिट बुकिंग है, ठीक है, 1200 से एक प्रॉफिट बुकिंग है। अब ये 1250 अगर जब भी ब्रेक करेगा, अभी आप पूछे कि एंट्री करे तो डिफिकल्ट और काफी रिस्की हो जाता है मेरे लिए भी कहना, लेकिन ये जो स्विंग ब्रेक होता है 1250 वाला, तो स्टॉक में मोमेंटम अच्छी खासी आने की उम्मीद है। फिर ये स्टॉक यहाँ से फिफ्टी टू या लाइफ टाइम हाई ऊपर जाने की उम्मीद रखता है, ठीक है। तो फॉर मी रिजल्ट पॉजिटिव है, स्टॉक को रडार पे रखिएगा, कोई कचरा स्टॉक नहीं है तनला, लेकिन हाँ थोड़ा स्लो हो चुका है स्टॉक, ये बात ध्यान में रखिए आप लोग। ओके, अब देखो आखिरी दो क्वेरी, आखिरी दो न्यूज बची है, बाकी आप लोगों की क्वेरीज ले लेते हैं, ठीक है, फटाफट यहाँ पे कवर कर लेते हैं। हेवल्स एंड आरती ड्रग्स, तो हेवल्स इंडिया के रिजल्ट देखो, अगर सच में पूछने जाए तो मुझे अच्छे नहीं लगे रिजल्ट, ठीक है। अब आप, आप रिटेल आवश्यक या आप मेंबर्स हमारे व्यूअर्स बोलोगे कि सर आपको अच्छे लगे नहीं लगे, हमको क्या फर्क पड़ता है, हमको सिर्फ ये बताओ स्टॉक ऊपर जाएगा कि नहीं। तो देखो उम्मीद कम है, ठीक है। क्यों उम्मीद कम है? क्योंकि इसके कंपेयर में जो पॉलीकैब के रिजल्ट आए थे वो काफी बेटर है, ठीक है, क्योंकि उनका ईयर टू ईयर ग्रोथ भी काफी अच्छा है, सेल्स भी ग्रोथ भी काफी अच्छी है, लेकिन इस बंदे ने सेल्स ग्रोथ भी नहीं की है, ठीक है, quarter to quarter year to year काफी बकवास है, तो इसकी वजह से ये स्टॉक में दम नहीं बचा है, ठीक है। तो स्टॉक मुझे लग रहा है ये साइडवेज रहेगा, कंसोलिडेट रहेगा, टाइम पास ही शायद मे भी करता हुआ दिखाई दे। लॉन्ग टर्म के लिए कोई बेकार नहीं है, लेकिन हाँ इसकी रैली काफी हो चुकी है। एंड आखिरी हो जाता है आरती ड्रग। भाई नंबर बहुत ही बेकार है, बहुत बेकार नंबर है। साल दर साल ईयर टू ईयर बेसिस पे उल्टा सेल्स घटी है, profit year to year basis पे उल्टा यहाँ पे घटा है, क्वार्टर टू क्वार्टर भी डिक्लाइन हुआ है। देखो मैं हमेशा पता है क्वार्टर टू, माफ कीजिएगा, हमेशा ईयर टू ईयर क्यों डिस्कस करते हैं सभी लोग, ठीक है, क्योंकि उसका रीजन होता है कि मान लो कि ईयर टू ईयर बेसिस पे तीस परसेंट का ग्रोथ होता है, मैं आपको एक एग्जांपल बता रहा हूँ, ठीक है, थर्टी परसेंट का। इसका मीनिंग है कि भाई उनका क्लाइंट्स बढ़ रहे हैं, रेवेन्यू बढ़ रहा है और प्रॉफिट का मतलब उनका बोलते हैं ना कि कंपनी का स्टेटस बढ़ रहा है, ठीक है, कंटिन्यूसली ग्रोथ है हर साल। इसकी वजह से हम लोग साल दर साल कई बार देखते हैं, लेकिन इस बंदे में ऐसा भी नहीं है, ठीक है। तो जो बंदे में स्टॉक में साल दर साल यानी कि ईयर टू ईयर बेसिस पे ग्रोथ नहीं होता, वो स्टॉक या तो साइडवेज रहता है या फिर फॉल करता है, ठीक है। तो अभी ये ऑलरेडी वैसे काफी फॉल कर चुका है, स्टॉक की पी थर्टी की है, तो अभी के लिए स्टॉक मुझे लग रहा है कि यहाँ पे रेंज बाउंड रहेगा, चार सौ से छह सौ की रेंज स्टॉक की बन चुकी है और ये रेंज बाउंड रहेगा, ठीक है। तो थोड़ा वीक रिजल्ट है, मे बी फॉल करे, लेकिन हाँ रेंज बाउंड स्टॉक रहने की उम्मीद है फॉर the शायद मे बी छह महीने आठ महीने के लिए, ओके। चलिए फटाफट बात करते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेरीज आप लोगों की। न्यूक्लियस सॉफ्टवेयर की सबसे पहली क्वेरी आ जाती है और वो कवर कर लेते हैं न्यूक्लियस सॉफ्टवेयर। हालांकि दस परसेंट की सर्किट में चला गया और पता नहीं मुझे क्यों लग रहा है कि शायद मैंने आपको बताया था पहले भी ये स्टॉक, अब याद नहीं आ रहा है न्यूक्लियस बताया था या फिर और कोई, लेकिन बंदे ने ब्रेकआउट काफी अच्छा किया है, ठीक है। वॉल्यूम्स काफी अच्छे आ रहे हैं, स्ट्रेंथ है, स्ट्रेंथ है स्टॉक में, ठीक है। तो इसका मैक्सिमम मुझे चार्ट पे जो ब्रेकआउट दिखाई दे रहा है न्यूक्लियस सॉफ्टवेयर का, वो अराउंड उन्नीस सौ या अठारह सौ के आसपास दिखाई दे रहा है। स्टॉक वैसे ओवर वैल्यूड नहीं दिखाई दे रहा। एंड अगर बात करनी चाहिए रिजल्ट अभी तक आते हुए नहीं दिखाई दिया, लेकिन ग्रोथ अच्छे हैं। लेकिन एक बात समझ लेना, रिजल्ट अगर बेकार आया, कुछ भी हल्का सा खराब भी आया, भाई ये बहुत खराब पीटेगा, ठीक है। तो फॉर मी स्टॉक की मोमेंटम पॉजिटिव है, ब्रेकआउट जिस तरह से किया, ऐसा लग रहा है कि स्टॉक में अच्छे रिजल्ट आने की उम्मीद है, ठीक है। और अगर ऐसा हुआ तो फिर ये स्टॉक 1800 तक जा सकता है। तो आप शॉर्ट एंड सिंपल में ये समझो कि आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए 1200, अगर ये ब्रेक तो फिर ये गया स्टॉक। बाकी अगर यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग भी आती है तो 1200 से नीचे नहीं जाएगा अभी के लिए, बिफोर द रिजल्ट की बात है, ठीक है। मेरे रिजल्ट में अगर कुछ होता है तो देखते हैं। एंड क्वेरी आ जाती है प्लाजा केबल। देखो एक क्वेरी डबल, एक सर की डबल क्वेरी नहीं लेंगे क्योंकि हर एक सर की क्वेरी लेना इंपॉर्टेंट है। तो प्लाजा केबल देख लेते हैं। प्लाजा केबल देखो ये रिसेंटली लिस्टिंग है और जहां तक मुझे पता है शायद ये प्लाजा वायस एस टी है, नहीं, ओके रिसेंटली लिस्टिंग है। एंड देखो ग्रोथ मोमेंटम काफी अच्छी है लेकिन स्टॉक काफी ओवर वैल्यूड है। मुझे ये स्टॉक इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग अभी के लिए नहीं दिखाई दे रहा, ठीक है। लिस्टिंग अच्छी हुई थी, जहां तक मुझे पता है काफी बम्पर लिस्टिंग हुई थी, लेकिन इसको फ्रेश एंट्री करना काफी रिस्की हो जाता है। और अगर आप देखोगे यहाँ पे जो सेलिंग प्रेशर है वो क्लियर बता रहा है कि स्टॉक में मे बी शायद कभी भी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। अगर आएगी तो आने वाले दो दिन में आएगी, अगर नहीं आएगी तो फिर ये स्टॉक यहाँ से सीधा डेढ़ सौ तक भी जा सकता है। तो काफी रिस्की है, मैं आपको अभी के लिए कुछ सजेस्ट नहीं कर सकता। स्टॉक काफी रिस्की है और ओवर वैल्यूड भी हो चुका है, तो अभी के लिए टोटली बेटर है, अवॉइड कीजिए, रिस्की हो जाता है। एक क्वेरी आ जाती है सर की कि आपने मेरी क्वेरी नहीं ली, ऐसा करके यहाँ पे था ओरिएंट सीमेंट में मुझे यहाँ पे क्वेश्चन आया था, ठीक है। अभी सर की क्वेरी कहाँ पे है मुझे ध्यान में नहीं है, लेकिन ओरिएंट सीमेंट करके था तो वो एक बार कवर कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे सी, ओके, ओरिएंट सीमेंट देखो इसकी मोमेंटम काफ़ी अच्छी है। अगर यहाँ पे ओरिएंट सीमेंट अगर देखने जाए ओके तो 34 की पी वे स्टॉक ट्रेड करता है। रिजल्ट आए कि नहीं आए? रिजल्ट अभी तक नहीं आया, ठीक है। एंड रिजल्ट से पहले स्टॉक का ग्रोथ अच्छा है, लेकिन फॉर मी देखो इसका लाइफ टाइम रेजिस्टेंस नज़दीक है, सी एग्जैक्टली 225 के आसपास ही है, 200 से 225 पे। तो अभी के लिए एंट्री करना, कुछ भी करना काफ़ी रिस्की हो जाता है और ये फर्स्ट टाइम टेस्ट कर रहा है, तो मुझे लगता है यहाँ पे इतना जल्दी ब्रेकआउट नहीं करेगा और स्टॉक में इतना ग्रोथ भी नहीं है। फंडामेंटल अगर देखने जाए तो स्टॉक के इतने स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो बेटर है इसको अवॉइड कीजिए, रिस्की है, ठीक है। मोमेंटम कर जाए तो ठीक है, लेकिन रिस्की काफ़ी है। एंड आखिरी क्वेरी आ जाती है शुभम की, ठीक है। एक सर ने पूछा था, शुभम करके था आ, कि ठीक है, पंप एंड डंप सर ही कहते हैं। शुभम के बारे में बताओ, बाइंग एंड 19 लेवल। देखो ये मैं आपको कैसा समझाऊं अभी, सी ये टोटली मैनिपुलेटेड स्टॉक्स होते हैं। जो स्टॉक्स ऐसे क्रैश होते हैं ना, 280 से कितना खराब क्रैश हुआ है और 19 पे सस्टेन करा है, अब मान लो चल गया तो फिर आपका नसीब। बाकी ऐसे स्टॉक्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिस्की होते हैं और इसमें कुछ भी करना बेवकूफ़ी हो जाती है, ठीक है। तो मुझे थोड़ा रिस्की लगता है। हाँ देखो ऐसा नहीं कि मैं बोल रहा हूँ कि रिस्की है और स्टॉक रिटर्न ना दे, ठीक है, और रिस्की बोलो स्टॉक रिटर्न ना दे, रिटर्न देने के भी चांसेस हो जाते हैं, हम भी गलत हो जाते हैं। लेकिन ऐसे स्टॉक्स मुझे ज़्यादातर मैनिपुलेट वाले लगते हैं, ट्रैप वाले लगते हैं, और ट्रैप में कुछ भी बोलना काफ़ी रिस्की हो जाता है, ठीक है। तो इसकी वजह से मैं इसको अवॉइड बोलूँगा, काफ़ी रिस्की, बाकी आप पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो होप आज का वीडियो समझ में आएगा, पसंद होगा। फिर कोई क्वेरी रहती है कमेंट कर दीजिएगा। टेलीग्राम में नहीं है भाई, जुड़ लो भाई, एक बार के लिए जुड़ लो, या फिर आप हमारे whatsapp group को भी ज्वाइन कर सकते हैं, आप हमारे साथ डिस्कस कर सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मैं आपको ब्रेकआउट भी आपको बताऊंगा कि भाई कौन कौन से स्टॉक्स में ब्रेकआउट मुझे दिखाई दे रहा है शॉर्ट टर्म के लिए, मिड टर्म के लिए। तो टेक्निकल चार्ट्स पे अगर आप मुझे पर्सनली भी आप ज्वाइन करना चाहते हैं, हमारे लिंक से Demat Account open कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद। <clears throat>